Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 17। A dishonest shopkeeper professes to sell pulses at his cost price but uses a false weight of 950 gram for each kilogram. Find his gain percent. तो क्या कह रहा है? कह रहा है कि एक डिसऑनेस्ट shopkeeper है, वह क्लेम कर रहा है, ठीक है। प्रोफेस करने का मतलब क्या होता है कि वो क्लेम करना कि वह बेच रहा है pulses दाल को एट his cost price, मतलब जितने पे खरीदा है, जितना उसका कॉस्ट प्राइस है उतने पे ही बेच दे रहा है, मतलब कुछ वो फायदा नहीं कमा रहा। shopkeeper मतलब ऐसा प्रोफेस कर रहा है। प्रोफेस करने का मतलब क्लेम करना, ये बताना लोगों को कि मैं एक भी रुपया ज़्यादा नहीं लेता, जितना मैं मैं खरीद कर लाता हूँ उतने में ही आपको दे देता हूँ। और ये सच में ये क्लेम कर रहा है, मतलब कि सच में कर रहा है, मतलब उतने में दे भी रहा है, जितने में खरीदा होगा उतने में दे रहा है, लेकिन वो बेईमान है, डिसऑनेस्ट है। बेईमान होने का मतलब क्या, वो फॉल्स वेट का यूज कर रहा है, मतलब कि वन किलोग्राम जब दे रहा है लोगों को तो वन किलोग्राम में वो 950 ग्राम ही एक्चुअल में दे रहा है। किलोग्राम तो दिखा रहे लोगों की मैं आपको 1000 ग्राम दे रहा हूं, लेकिन उसमें से 50 ग्राम कम दे रहा है, क्योंकि उसका जो वेट है, जो, जो, अ, तराजू है, वेट करने वाली जो मशीन है, वो उसकी खराब है या खुद खराब किया होगा क्योंकि बेईमान है। तो यहां पर कैसे निकालेंगे उसका गेन परसेंट, मतलब कितना उसका गेन परसेंट हुआ। तो पहले आपको निकालना पड़ेगा ना कि वो जो shopkeeper जो है किस चीज को एसपी मान रहा है और किस चीज को, माने कितने अमाउंट को सीपी मान रहा है, ये पहले सोचना होगा। तो shopkeeper अपने दिमाग से क्या सोच रहा है कि यदि मैं लोगों को ये बोल दिया भले ही कि मैं कॉस्ट प्राइस पे ही दे रहा हूं, लेकिन वेट में डिफरेंस कर दे रहा हूं, इसका मतलब कि shopkeeper ये सोच रहा होगा कि मेरे लिए, मतलब shopkeeper के लिए जो सीपी होगा वो 950 ग्राम का जो कॉस्ट होगा ना वही होगा। मतलब हम यहाँ पे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे कुछ सपोज कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे हम सॉल्व को समझने के लिए हम क्या करेंगे, पहले सपोज कर लेते हैं कि वन ग्राम का जो प्राइस है वो वन रुपीज है। तो यहाँ पे मान लेते हैं let CP of one gram of pulse be rupees one, मान लीजिए वन रुपीज है। तो यहां पर पहले निकाल लीजिए CP of 950 gram of pulse कितना हो जाएगा? देखिए वन ग्राम का वन रुपीज़ है कॉस्ट प्राइस, तो नाइन हंड्रेड फिफ्टी ग्राम का कितना हो जाएगा? नाइन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ हो जाएगा, नाइन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ हो जाएगा। अब यहाँ पर जो नाइन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ है ये कॉस्ट प्राइस है किसका? shopkeeper के लिए। shopkeeper जो है नाइन फिफ्टी रुपीज़ का ही प्रोडक्ट एक्चुअल में दे रहा है, मतलब कि वह माना है कि यही मेरे लिए सीपी है। और एसपी क्या है? सेलिंग प्राइस जो है shopkeeper के लिए वह होगा वन थाउजेंड ग्राम का जो कॉस्ट होगा। मतलब हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि एसपी ऑफ एसपी, सॉरी यहाँ लिखते हैं हम लोग ऐसे, SP for the shopkeeper, SP for the shopkeeper, SP for the shopkeeper is equal to CP of CP of one thousand gram of pulse. क्योंकि देखिए ये जो है ना, यही आप उसको वो मान रहा है, shopkeeper जो मान रहा है वो एसपी मान रहा है किस चीज को, जितना कॉस्ट प्राइस है वन थाउजेंड ग्राम ऑफ पल्स का, ठीक है, क्योंकि ये इतने में बेच रहा है, लोगों को तो लग रहा है कि वो वन थाउजेंड ग्राम मिल रहा है उनको, लेकिन एक्चुअल में वो कुछ और दे रहा है। तो shopkeeper ये सोच रहा होगा कि मुझे फायदा कैसे होगा भाई, यदि मैं सीपी पर ही लूंगा और सीपी पे ही बेचूंगा तो गेन कैसे होगा। इसीलिए वो क्या कर रहा है, वो ऐसा सोच रहा है कि उसके लिए एसपी जो होगा सेलिंग प्राइस shopkeeper के लिए वो होगा CP of one thousand gram of pulse, मतलब वन थाउजेंड ग्राम का जो सीपी होगा कॉस्ट प्राइस, वही वो मान ले रहा है कि वही मेरे लिए सेलिंग प्राइस है, क्योंकि वो एक्चुअल में तो नाइन फिफ्टी ग्राम ही दे रहा है, तो फिफ्टी ग्राम का जो प्राइस है ना वही फायदा उसको हो जा रहा है। तो इसीलिए एसपी फॉर the shopkeeper हम मानेंगे CP of one thousand gram of pulse, जो लोगों को एक्चुअल में लग रहा है। तो कस्टमर को तो बस ये दिख रहा है कि वन केजी मिल रहा है उसको, वन थाउजेंड ग्राम मिल रहा है, लेकिन shopkeeper क्या कर रहा है, नाइन हंड्रेड फिफ्टी ग्राम ही दे रहा है, क्योंकि वह ये सोच रहा है कि मेरे लिए एसपी जो होगा वह वन था, वो ये जो है एसपी जो होगा वो वन थाउजेंड ग्राम ही होगा, क्योंकि लोग तो जानते नहीं हैं इसके बारे में, तो वह जो वन थाउजेंड ग्राम का सीपी है उसी को एसपी मान रहा है। मतलब ये कितना होगा बताइए, ये होगा वन थाउजेंड रुपीज, मतलब एसपी हो जाएगा shopkeeper के लिए वन थाउजेंड रुपीज और सीपी कितना हो जाएगा नाइन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज। यही आपको सोचना है कि मतलब ये ऐसे होगा, मतलब shopkeeper ऐसा सोच रहा है। अब जो लेने वाला कस्टमर है उसको तो कुछ नहीं पता, उसको तो पता है कि आ, ये जो shopkeeper है उसको फायदा नहीं हो रहा। तो यहाँ पर आप निकाल सकते हैं गेन परसेंट, जब ऐसा मान लेंगे तभी निकाल पाएंगे। तो gain percent is equal to SP of shopkeeper minus CP of shopkeeper upon CP of shopkeeper into hundred. मतलब हमेशा shopkeeper का ही एसपी और सीपी लेंगे, यहाँ पर कस्टमर का कोई रोल नहीं है, ठीक है। जो shopkeeper सोच रहा है अपने बारे में, जो डिसऑनेस्ट shopkeeper है, उसके हिसाब से ही एसपी जो होगा वो यूज करेंगे और उसके हिसाब से जो सीपी है वो यूज करेंगे। फिर आपको मिलेगा क्या, एसपी जो वो मान रहा है वो मान रहा है कि 1000 ग्राम का जो प्राइस है वही मेरे लिए एसपी है, क्योंकि उसी पर कुछ माने कि जब मैं 1000 ग्राम का जो एसपी सेलिंग करूंगा, एसपी करूंगा, तभी मुझे जो फायदा होगा 50 ग्राम का, क्योंकि उसका वेट कम देगा। 1000 ग्राम तो बेचेगा लेकिन वो 950 ग्राम ही बेच पाएगा, तो 50 ग्राम का उसका फायदा हो जाएगा। इसीलिए सोच रहा है कि एसपी जो मेरा है वह 1000 रुपीज़ है, तो यहाँ पर लिख देंगे 1000 रुपीज़ माइनस सीपी कितना है 950 रुपीज़, और कितने में सीपी आपका कितना है 950 यही है, 950 मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से, तो यहाँ पे मिल जाएगा 50 अपान 950 मल्टीप्लाइड बाई 100, यहाँ से जीरो जीरो कैंसिल हो गया, फाइव हंड्रेड फाइव और यहाँ कटेगा तो five hundred five and forty five, five nine forty five, तो ये मिल जाएगा फाइनली हंड्रेड अपान नाइनटीन, हंड्रेड अपान नाइनटीन और इतना परसेंट आ जाएगा। इसको हम डिवाइड कर लेंगे 19 से, तो नाइनटीन फाइव जो होता है 95 और 5 बचेगा और 5 अपान हो जाएगा 19, इतना परसेंट। तो इतना परसेंट क्या हो रहा है, जो shopkeeper है उसको फायदा हो रहा है five whole five upon nineteen rupees का। तो यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पे बस सोचना है हमें shopkeeper के पर्सपेक्टिव से, मतलब shopkeeper का जो दिमाग है वो कैसे फायदा कमाने में है, उस तरीके से सोच करके सॉल्व करना है हमें, क्योंकि shopkeeper ही तो सब कुछ कर रहा है। एक पर्सन यही है जिसका सीपी निकालना है और एसपी निकालना है, वह shopkeeper के मुताबिक निकालना है। shopkeeper ये सोच रहा है कि मैं, लोग तो नहीं जानते कि मैं वन थाउजेंड कह रहा हूँ लेकिन दे रहा हूँ उनको 950 ग्राम, तो वह सोच रहा है कि जब 1000 ग्राम को मैं मान लेता हूँ कि वो एसपी है मेरे लिए, और 950 ग्राम जो एक्चुअल में दे रहा हूँ वही सीपी मान ले रहा हूँ अपने लिए। जब ऐसा मांगे मानेगा वो और जब बेचेगा तो डेफिनेटली यहाँ पर 50 ग्राम का उसको फायदा हो जाएगा, है कि नहीं। तो वही जो 50 ग्राम का फायदा होगा वहीं से उसका गेन परसेंट निकलेगा, और इस तरह से सोचेंगे आप तभी इस क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। नहीं तो यहाँ पर रुपीज़ का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है, यहाँ पे रुपीज़ में कुछ नहीं दिया, आपको यहाँ मानना पड़ेगा कि 1 ग्राम का जो कास्ट प्राइस है वो 1 रुपीज़ है, फिर आप ऐसे करके निकाल सकते हैं, जो मैंने सारा कुछ डिटेल में बता दिया आपको, ठीक है। और यदि एग्जाम में आता है ना तो बस सिंपली आप उसको ऐसे सॉल्व करिए, मतलब इतना कुछ करने की जरूरत नहीं है। यदि आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं किसी एग्जाम में, किसी एंट्रेंस एग्जाम में, ना कि आपके बोर्ड वाले एग्जाम या फिर कोई ऐसा एकेडमिक एग्जाम होता है उसमें नहीं, बल्कि कोई ऐसा एग्जाम होता है जिसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछता है, डायरेक्टली क्या करना है आपको, बस गेन लिखना है कि जितना गेन हुआ ग्राम में ही और अपान कितना में, कितना वो एक्चुअल में दे रहा है, माने एक्चुअल, एक्चुअल वेट गिवन, एक्चुअल वेट जितना वो दे रहा है, तो गेन एक्चुअली हो रहा है 50 ग्राम का, राइट, अपान एक्चुअल वेट कितना है 950, मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से तो निकल जाएगा Profit परसेंट उसका। ऐसे मतलब कि शॉर्टकट में आप कर सकते हैं यूज। यहाँ सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, वही आएगा, फाइव अपान ये हो गया, वन अपान ये नाइनटीन हो जाएगा, और हंड्रेड अपान नाइनटीन मतलब कि five whole five upon nineteen percent. लेकिन समझने के लिए तो ये वाला कंसेप्ट समझना पड़ेगा आपको। तो यदि इस वीडियो को आप एक दो बार और देख लीजिएगा तब आपको पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा कैसे करना है इसको। ओके, नहीं तो मैं सोचता हूँ कि मेरे एक बार बताने से ही आपको समझ में आ जाता होगा। ओके, तो अभी वीडियो में इतना रखते हैं। तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों शेयर करिएगा, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। Thank you so much for watching, bye.